हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, good afternoon. Special guruji GM में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल में नए नए व्यूअर्स हैं तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि मेरे और भी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। फ्रेंड्स, आइए मैं आप लोगों को शिक्षक भर्ती को लेकर के गुड न्यूज़ बताने जा रही हूँ। ये देखिए, शिक्षक भर्ती अभ्यर्थियों ने दाखिल की याचिका, आज नहीं जारी होगा यूपी टीईटी का प्रवेश पत्र। परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के अभ्यर्थियों ने आरक्षित वर्ग की गलत तरीके से अड़सठ सौ पदों पर भर्ती प्रक्रिया रोकने की मांग लेकर सोमवार को हाईकोर्ट में याचिका दाखिल कर दी। अड़सठ सौ पदों के लिए जारी चौथी सूची से असंतुष्ट ओबीसी और एससी अभ्यर्थियों का कहना है कि उनहत्तर हजार भर्ती में आरक्षित वर्ग की उन्नीस हजार से अधिक सीटों पर घोटाला हुआ है, लेकिन सरकार मात्र अड़सठ सौ पदों पर घोटाला स्वीकार रही है। याचिका दाखिल करने वाले मुनेश मौर्य का कहना है कि पूर्व बेसिक शिक्षा महानिदेशक विजय किरण आनंद तथा वर्तमान में बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव प्रताप सिंह बघेल ने कहा था कि इस भर्ती में एक भी सीट पर घोटाला नहीं हुआ, जबकि सरकार ने घोटाला स्वीकार कर सूची जारी कर दी। फ्रेंड्स, ये देखिए, टीईटी का आज नहीं जारी होगा यूपी टीईटी का प्रवेश पत्र। प्रयागराज तेईस जनवरी को प्रस्तावित उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपी टीईटी का प्रवेश पत्र बुधवार को जारी नहीं हो सकेगा। परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी के अनुसार अभ्यर्थियों को निःशुल्क परिवहन की सुविधा दिए जाने संबंधी शासनादेश मिलने के बाद प्रवेश पत्र जारी होंगे। इसमें एक दो दिन का समय लग सकता है। फ्रेंड्स, वीडियो समाप्त होता है। नेक्स्ट वीडियो के साथ कल फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए गुड आफ्टरनून, टेक केयर।